हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग? स्वागत करता हूं आपके अपने ही वह के यूट्यूब चैनल PREDICTION RAJA में। दोस्तों अभी हम बात करने वाले हैं लाहौर कलंदर वर्सेस इस्लामाबाद यूनाइटेड के बीच में खेला जाएगा पीएसएल का मिड टर्म का मुकाबला। जी हाँ दोस्तों, फ्रेश टूर्नामेंट नहीं है, ये मिड टर्म का है। और दोस्तों ये तकरीबन आपको खेला जाएगा इंडियन स्टैंडर्ड टाइम के अनुसार साढ़े नौ बजे के आसपास, जो कि अभी से छः घंटा पैंतालीस मिनट बाद खेला जाएगा। मैंने लंकाशायर वर्सेस डर्बीशायर का भी वीडियो दे दिया है, जो अभी तक नहीं जाके देखे हो जाके देख लेना। और दोस्तों मैं तो ये बोलूँगा कि निगाहें कहीं रखो, निशाने कहीं और लगाओ। दोस्तों दुनिया का निशाना रहने वाला है आज के मैच में super league T twenty P S L का जो होगा उस पर, और PR फैमिली स्पेशली ध्यान देगा दोस्तों इंग्लिश टी ट्वेंटी ब्लास्ट पे। और मैं अभी कोशिश करूंगा कुछ देर के बाद आप लोगों को W O R versus North Somerset versus Essex और दोस्तों साथ में आप लोग को दिख जाएंगे कैंट वर्सेस हैम्पशायर का मुकाबला, इसका भी वीडियो देते हुए दिख जाऊंगा। सबसे अच्छी बात क्या है, इंग्लिश टी ट्वेंटी ब्लास्ट जो सभी मैच कुछ ना कुछ डिफरेंट टाइम पे है। अभी जो वुमेन्स मुकाबला चल रहा था दोस्तों, वहाँ पे सेम टाइम पे चार से पाँच चार मैच पर जाते थे, तो वहाँ पे दिक्कतें आती थी। बट यहाँ पे अच्छी बात है कि इंग्लिश टी ट्वेंटी ब्लास्ट सभी मैच डिफरेंट डिफरेंट टाइम पे है, तो हम लोग आराम से वहाँ पे जाकर टीम लगा लेंगे। अभी दोस्तों बात कर लेते हैं कि लाहौर और इस्लामाबाद का जो पहले कुछ मैच खेला गया उसमें दोनों टीम ने कैसा प्रदर्शन किया हुआ है। और मैं आप लोग को बता दूं कि यहाँ के जो विनिंग परसेंटेज ज़्यादा हैं वो किसके हैं। तो मुझे लगता है कि यहाँ पे लाहौर कलंदर्स फेवरेट रहने वाली है, लेकिन जब आमने सामने दोनों टीम आई है तो भाई इस्लामाबाद यूनाइटेड वहाँ पे एजी रही है। बट यहाँ पे विनिंग परसेंटेज तकरीबन सत्तर परसेंट के आसपास है लाहौर कलंदर्स का, और दोस्तों यहाँ पे इस्लामाबाद यूनाइटेड के थर्टी परसेंट के आसपास हैं। जबकि यहाँ पे दो तीन प्लेयर का इंक्लूजन होने के बाद इस्लामाबाद यूनाइटेड भी अच्छे दिख रहे हैं, जैसे कि उस्मान ख्वाजा हो गए, कलन कलन फर्गूसन तो दोस्तों लाहौर कलंदर में आया है। बाकी कुछ इसमें और भी अच्छे अच्छे प्लेयर का इंक्लूजन हुआ है। बट बॉलिंग अटैक जो लाहौर कलंदर का है वो बहुत ही तगड़ा मुझे दिख रहा है, चाहे वो हम बात कर लेंगे शाहीन शाह अफरीदी का, चाहे हम बात कर लेंगे दोस्तों राशिद खान का, चाहे हम बात कर लेंगे दोस्तों हारिस रऊफ का। इनका गेंदबाजी अटैक मुझे बहुत ही अच्छा लग रहा है। दोस्तों आते हैं देख लेते हैं पहले हम लोग पॉइंट्स टेबल की कहाँ पे दोनों टीम एस्टेब्लिश्ड है अभी। तो यहाँ पे लाहौर कलंदर का देखोगे चार मैच तीन विन दोस्तों। उसके बाद अगर हम लोग देख लें यहाँ से अदर टीम का इस्लामाबाद यूनाइटेड यहाँ पे चार मैच में तीन जीती ये भी करके आ रही है। मीन्स दोनों टीम ने चार मैच में तीन जीती हुई है, लेकिन पॉइंट्स टेबल में थोड़ा सा नेट नेट के अच्छे की वजह से इस्लामाबाद यूनाइटेड लाहौर कलंदर से ऊपर है। और जो भी टीम जीत जाएंगी वो दोस्तों स्लॉट डायरेक्ट ये पॉइंट्स टेबल में एक पे आ जाएगी, तो दोनों टीम जीतना चाहेगी। हम बात कर लेते हैं प्रीवियस कुछ मैच में, तो दोस्तों यहाँ पे जाएंगे हम लोग और देख लेंगे लाहौर कलंदर और इस्लामाबाद का जब जब मुकाबला हुआ है तो दोनों टीम ने कैसा प्रदर्शन किया हुआ है। पेशावर जालमी के अगेंस्ट जब लाहौर कलंदर पहला मैच खेलने आया था तो गेंदबाजी में शाहीन शाह अफरीदी चार ओवर चौदह रन तीन विकेट, सलमान मिर्जा चार ओवर पैंतीस रन दो विकेट, यहाँ से डनियाल चार इकतालीस, राशिद खान चार ओवर चौदह रन, विजय यहाँ से खेलने वाले हैं नहीं। फिर दोस्तों बल्लेबाजी में बात कर लेंगे तो फखर जमान पंद्रह, सोहेल अख्तर टीम के कैप्टनसी, और अभी जो कुछ टाइम पहले इनका टी ट्वेंटी टी टेन मुकाबला चल रहा था सोहेल अख्तर हाईएस्ट रन गेटर्स थे। फिर आगा सलमान इक्कीस रन, हाफिज यहाँ से तैंतीस, बेन डंक बाय समित पटेल खेलने वाले हैं नहीं। फिर राशिद खान 27 रन। दोस्तों अब हम बात कर लेंगे यहाँ से इस्लामाबाद यूनाइटेड का पहला मुकाबला जब इसने फेंटा लगा दी थी भाई साहब मुल्तान सुल्तान को, जो कि बेहतरीन टीम में से एक है। बात कर लेंगे गेंदबाजी में तो हसन अली चार ओवर सोलह रन एक विकेट, फ़हीम अशरफ तीन ओवर सत्ताईस रन एक विकेट, मोहम्मद वसीम जूनियर चार ओवर उनतीस रन तीन विकेट, लुइस ग्रेगरी खेलने वाले हैं नहीं। फिर दोस्तों सदाब खान चार ओवर तैंतीस रन एक विकेट। अब हम बात कर लेंगे इस्लामाबाद यूनाइटेड के बल्लेबाजी में तो फिलिप साल्ट तेरह रन जो कि खेलेंगे नहीं, हेल्स भी दोस्तों खेलेंगे नहीं, फिर यहाँ सदाब खान पाँच रन। ये दोनों जब निकले थे टीम से ना तो मुझे लगा कि यहाँ पे इनके लिए दिक्कतें सामने खड़ी होंगी, लेकिन दोस्तों इन्होंने बेहतरीन रूप से कॉलिन मनरो और यहाँ से आप लोगों को दिख जाएंगे उस्मान ख्वाजा, दोनों को बैक किया हुआ है अपनी टीम में। फिर सदाब खान पाँच, तलत दस रन, आसिफ अली नो, आसिफ अली दूसरे लेवल का प्लेयर है, अगर पंद्रह बीस बॉल सही से खेल जाए तो दोस्तों ये फेंटा लगा देगा सामने की टीम को। इफ्तिखार अहमद एक रन, फिर फ़हीम अशरफ बाईस, लुइस ग्रेगरी को लेकर बात करने मुझे नहीं है। फिर आते हैं दोस्तों आगे बात कर लेते हैं लाहौर कैलेंडर का खेला गया था क्वेटा के अगेंस्ट, जहाँ पे लाहौर कैलेंडर ने वो दोस्तों बोर्ड पे खड़ा कर दी थी एक सौ उन्यासी रन। बात करें गेंदबाजी में तो यहाँ से शाहीन साफरीदी चार ओवर तैंतालीस रन एक विकेट, हरीश रऊफ चार ओवर अड़तीस रन तीन विकेट। फिर हम बात कर लेंगे हफीज़ का दो ओवर ग्यारह रन जीरो विकेट, अहमद दनियाल चार ओवर उनतीस रन एक विकेट, राशिद खान चार ओवर तीस रन एक विकेट। बात कर लेंगे बल्लेबाजी में तो यहाँ से फ़खर जमान ने बिरासी, हफीज़ ने तिहत्तर, सोहेल अख्तर इक्कीस रन किए हुए थे। भाई इसके बैटिंग अटैक बहुत ही तगड़ा है। फिर नीचे जाओगे आप लोग देख लोगे यहाँ से कराची किंग्स के अगेंस्ट इस्लामाबाद यूनाइटेड का, भाई इस मैच में जो इस्लामाबाद यूनाइटेड ने खेली थी ना वो मत पूछो, इतनी बेहतरीन नॉक खेला था यहाँ से। पहले तो बात कर लेते हैं शर्जील खान के नॉक का, इसने यहाँ पे फेंटा लगाए थे एक सौ पाँच रन, बाबर आजम बासठ मीन्स ये तो इस्लामाबाद की थोड़ी कराची के मैं बताने लगा आप लोगों को। गेंदबाजी में अगर बात कर लें इस्लामाबाद का तो हसन अली चार ओवर छत्तीस रन एक विकेट, फ़हीम अशरफ चार में अट्ठाईस, मोहम्मद वसीम जूनियर चार में तीस, सदाब खान सदाब खान के साथ यहाँ पे दिक्कतें क्या आती है कि कभी डालेगा दो, कभी डालेगा तीन, कभी डालेगा चार, अपने आप को कभी वन डाउन भेजेगा कभी टू डाउन भेजेगा। भाई कैप्टनसी का इतना कोई फायदा थोड़ी ना उठाता है। फिर हम बात कर लेंगे बल्लेबाजी में तो एलेक्स हेल्स 46, सदाब खान देखिए वन डाउन पे आ रहे हैं, बैटिंग लगातार जीरो, फ़हीम अशरफ पच्चीस, इफ्तिखार अहमद बेहतरीन बल्लेबाजी करते उनचास रन ठोक दिए थे, तलत बयालीस और दोस्तों यहाँ से हम बात कर लेंगे तो आसिफ अली यहाँ से इक्कीस रन किए हुए थे। बात करते हैं अगले मुकाबले की तो दोस्तों मुल्तान सुल्तान के अगेंस्ट आ गए थे लाहौर कैलेंडर, वहाँ पे लाहौर कैलेंडर को हार झेलना पड़ा था। लाहौर कैलेंडर पहले बल्लेबाजी करते हुए वन फिफ्टी सेवन रन खड़ा किए थे, जहाँ पे हफीज़ ने फिर से साठ रन में हफीज़ लगातार इस टूर्नामेंट में अच्छा प्रदर्शन किया हुआ है, इसके अलावा कोई खास प्रदर्शन किसी का था नहीं। गेंदबाजी में बात कर लेंगे तो यहाँ से आप लोग देखोगे तो हरीश राउफ ने चार में इकतालीस रन, शाहीन आफरीदी चार में उनतीस रन दो विकेट, इसके अलावा कोई खास प्रदर्शन किसी का था नहीं। फिर हम लोग दोस्तों अगर बात कर लेंगे इस्लामाबाद का पास से पेशावर जालमी के अगेंस्ट, तो भाई यहाँ इस्लाम यहाँ पे इस्लामाबाद यूनाइटेड को हार झेलनी पड़ी थी, जहाँ पे किसी ने कोई खास प्रदर्शन नहीं किया, हेल्स खेलने वाले हैं ही नहीं यहाँ पे। बात करें गेंदबाजी में तो यहाँ पे इसके गेंदबाजी में जो हसन अली चार ओवर चौदह रन दो विकेट, मोहम्मद वसीम जूनियर तीन में छब्बीस रन, हाँ फ़हीम अशरफ दो में चौदह रन, फिर यहाँ से शदाब खान चार ओवर तेईस रन जीरो विकेट। शदाब का रोल मुझे बिल्कुल समझ में नहीं आ रहा है। बात कर लें कराची के अगेंस्ट लाहौर कैलेंडर का प्रदर्शन, तो कराची किंग्स बोर्ड पे खड़ा किए तो वन एट्टी सिक्स रन। शर्जील खान याद रखना दोस्तों हमेशा से थ्री डी फॉर्म में रहते हैं। कहाँ पे दोस्तों वो अपना विजय शंकर वाला थ्री डी नहीं दोस्तों गेंदबाजी, बल्लेबाजी, फील्डिंग सबसे वो वाली थ्री डी नहीं, ये वन डी में थ्री डी का परफॉर्मेंस देती है बैटिंग से ही, ठीक है। बात करेंगे गेंदबाजी में तो यहाँ पे साइंस आफरीदी चार में सत्ताईस रन, तीन विकेट, हरीश रॉफ एक विकेट, अहमद दनियाल एक विकेट, विजय एक विकेट और समित पटेल यहाँ से एक विकेट लिए हुए थे। बात कर लेंगे बल्लेबाजी में तो यहाँ से दिख जाएंगे फखर जमान, भाई जिस फॉर्म से गुजर रहा था ना इस टूर्नामेंट में, आप कैप्टन वीसी भी इसको ट्रीट कर सकते हो। वहाँ की बेन डंक ने 57, विजय खेल नहीं रहे इस टूर्नामेंट में। अब आ जाते हैं दोस्तों अगले मुकाबला मुकाबला देख लेते हैं, जहाँ पे इस्लामाबाद ने क्वेटा ग्लेडिएटर्स को राउंड थी, क्वेटा ग्लेडिएटर्स के सामने इस्लामाबाद भाई समझो कि आराम से चेस कर लिया था टारगेट को 157, 156 को, जहाँ पे बल्लेबाजी करते हुए हसन अली गेंदबाजी में चार ओवर तेईस रन दो विकेट, वसीम जूनियर तीन में तीस रन जीरो विकेट, फहीम अशरफ चार ओवर ग्यारह रन तीन विकेट। और दोस्तों मैं आप लोग को बता दूं, फहीम अशरफ पीएसएल के एक समझो कि ऐसा प्लेयर है जो हमेशा से आपको कुछ ना कुछ पॉइंट दे के देगा, जैसे वो बैटिंग के हो, चाहे वो फील्डिंग से हो, चाहे वो गेंदबाजी से हो, ये बेहतरीन प्लेयर है। इसको हम लोग कहते कह सकते हैं पीएसएल के थ्री डी प्लेयर। मूसा तीन ओवर चार ओवर उनचालीस रन जीरो विकेट, सद्दाब खान तीन में पच्चीस रन एक विकेट, इफ्तिखार अहमद दो ओवर अट्ठाईस रन जीरो विकेट। दोस्तों सद्दाब खान तब इंपॉर्टेंट ज़्यादा हो जाएंगे जब ये सेकेंड इनिंग में गेंदबाजी डालेंगे, और ये भी दोस्तों यही में मैच है तो यहाँ पे सद्दाब खान फेवरेट रह सकते हैं। फिर हम बात कर लेंगे दोस्तों बल्लेबाजी में स्टर्लिंग खेलेंगे नहीं, हेल्स खेलेंगे नहीं, रोहेल नाजीर यहाँ पे वन डाउन बैटिंग करने के लिए आ गए थे। तो पाकिस्तान में इस्लामाबाद की टीम डिसीजन क्या लेती है, रोहेल नाजीर को या तो नंबर नीचे स्लॉट करेगी या दोस्तों इसको वन डाउन फिर से भेजती है। अगर वन डाउन आता है रोहेल नाजीर तो आप लोगों के लिए मिनी जीएल जीएल में ट्रंप पिक हो सकते हैं। सद्दाब खान इक्कीस रन, आसिफ अली सोलह, हुसैन तलत एक रन। अब दोस्तों आप लोग मुझे बताओ कि एक प्लेयर है सदाब खान, ठीक है, जो हमेशा से नंबर टू नंबर थ्री पाएंगे बल्लेबाजी करने के लिए, 20 बॉल 22 रन, 20 बॉल 25 रन, 25 बॉल 28 रन, और उसके जो प्लेयर हैं hard hitter Iftikhar Ahmed, maximum chances ऐसा होता है कि इफ्तिखार कभी पाँच बॉल खेल के जाता है, कभी चार बॉल, कभी दस बॉल खेल के जाता है। तो मुझे आज तक ये लॉजिक समझ में नहीं आया कि पाकिस्तान में ऐसा क्यों होता है। या तो दोस्तों इसके पीछे दो ही रीजन हो सकता है कि आपके टीम में बैटिंग में गहराई नहीं है, तो जी दोस्तों जिसके टीम में यहाँ पे हसन अली नंबर आठ पे आ रहे हो उसके टीम में बैटिंग गहराई की तो कोई सवाल ही नहीं पैदा होता है। उसके बाद या तो आपके पास फिनिशर जो है वो हार्ड हिटर नहीं है, तो वैसे इफ्तिखार अहमद और फहीम अशरफ और आसिफ अली से बड़ा मुझे लगता है कि हार्ड हिटर पाकिस्तान में बहुत ही कम रहा है। उसके बाद दोस्तों जब इस्लामाबाद और यहाँ से लाहौर कैलेंडर के बीच में मैच था तो फिर आ गई थी कोविड वाली केस, और कोविड वाली केस के बाद ये मैच आज जाके स्टार्ट हो रही है। आज के मैच में दोस्तों आप लोग जाओगे तो यहाँ पे देखोगे जो स्क्वाड है दोनों टीम का वो कुछ ऐसा दिख जाएंगे, जहाँ पे मुझे लगता है कि प्रो इलेवन आप लोग को दिख जाएंगे। फ़खर जमन, सोहेल अख्तर, मोहम्मद हफीज़, फर्गूसन दोस्तों यहाँ से हफीज़ से पहले आ सकते हैं। बेन डंक, जीसान अशरफ को लेकर ये न्यूज आ रही है कि शायद इनको टीम मौका दे सकती है और बेन डंक के जगह पर विकेट कीपिंग ये कर सकते हैं और एज ए बैट्समैन के रूप में बेन डंक खेल सकते हैं। टीम डेविड ये एक ऐसा प्लेयर है दोस्तों कि 10 ही 15 बॉल खेलेगा लेकिन उसी में 30 से 35 रन आपके लिए करके दे सकता है। राशिद खान फिर दिख जाएंगे, साइंस आफरीदी, डनियाल, हरीश रऊफ, जेम्स फॉकनर भी शायद खेल सकते हैं। इसके अलावा मुझे कोई लगता नहीं है कि खेल सकता है। दिलबर हुसैन एक ऐसा प्लेयर जिसको लाहौर ने हमेशा से बैक किया हुआ है और ये एक ऐसा गेंदबाज है जो हमेशा से डेथ में आकर विकेट लिया हुआ है, तगड़े गेंदबाज है दोस्तों। इसको मैंने अपनी टीम में स्मॉल लीग में लिया भी है। मैंने क्यों लिया हुआ है, मैं, मैं आप लोग को बोल दूं कि भाई ये हमेशा से आपको विकेट लेके देगा। हमको पीएसएल के कुछ मैच में इसने दो कुछ क्या दो तीन मैच में इसने वन साइडेड अकेले बल पे जितवाया है। मुझे लगता है कि दिलबर हुसैन आपके लिए ट्रम्प पिक हो सकते हैं। बात करेंगे दोस्तों यहाँ से इस्लामाबाद यूनाइटेड की, तो दोस्तों इसमें एक और प्लेयर दिख रहे हैं आप लोग को, आगा सलमान। इसके ऊपर आप लोग मिनी जीएल जीएल में ध्यान देना, अगर ये खेलते हैं तो कॉलिन मुनरो दिख जाएंगे इस्लामाबाद यूनाइटेड की तरफ से। फिर उस्मान ख्वाजा, रोहेल नाजीर। दोस्तों रोहेल नाजीर के लिए सबसे बड़ी बात है कि ये ओपन वन डाउन करेगा कि नहीं, ये कंफर्मेशन नहीं है। अगर करता है तो हम लोग दोस्तों इसको अपनी टीम में लेके जरूर जाएंगे। उसके बाद दोस्तों सदाब खान, आसिफ अली, हुसैन तलत, इफ्तिखार अहमद, फहीम अशरफ, हसन अली, मोहम्मद वसीम जूनियर, मूसा जफर गौहर और फवाद अहमद अली खान में से कोई एक खेलते हुए आप लोग को दिखाई दे सकता है। ब्रेंडन किंग के लेके भी न्यूज आ रही है कि टीम इसको वन डाउन पे बैटिंग करवा सकती है। दोस्तों अब Dream11 Team की बात कर लेते हैं तो विकेट कीपर सेक्शन में आपके पास दो ऑप्शन दिख जाएंगे, बेन डंक, रोहेल नाजिर और जेसन अशरफ। बेन डंक एक ऐसा प्लेयर भाई सब चिंगन चबा चबा के इतना लंबा लंबा छक्का मारता है कि कह नहीं सकते। दो मैच में तो इसने जब पचास प्लस लगाए थे, एक में तो हम लोग के लिए बहुत ही डिफरेंशियल पिक हुए थे, जहाँ पर दोस्तों इसने I think पचास के आसपास का स्कोर किए हुए थे। आप लोग मैं दिखा दूँ ये बासठ वाले मैच में, यहाँ पे दोस्तों फोर्टी फोर परसेंट ही सिलेक्शन रेट था इनका, और ये मैच हम लोग कैसे भूल सकते हैं, बीस परसेंट सिलेक्शन रेट हम लोग को अस्सी पॉइंट निकाल के दिए हुए थे। तो बेन डंक ऐसे प्लेयर हैं जो कुछ गेंद में आपके लिए गेम चेंजर बन सकते हैं, तो आप लोग जरूर ट्राई कर सकते हो। मुझे लगता है कि लाहौर शायद इसको नंबर पाँच छः पे बल्लेबाजी दे और रोहेल नाजिर को इस्लामाबाद शायद से वन डाउन पे बैटिंग दे दे। तो मुझे मैंने अभी रोहेल नाजिर को ट्राई किया हुआ है, हो सकता है मेरी फाइनल टीम में जब मैं लाइनअप देख लूँ मैं सेटिस्फाइड नहीं रहूँगा रोहेल नाजिर से, तो मैं इसको अपनी टीम से ड्रॉप कर सकता हूँ। बाकी दोस्तों अगर लाहौर जैसन जिसन अशरफ को मौका दे दे, इसका मतलब यह कि बेन डंक विकेट कीपिंग नहीं करेंगे, वहाँ से विकेट कीपिंग का पॉइंट जो है वो जीशान अशरफ आप लोगों को देते हुए दिखाई दे जाएंगे। और दोस्तों पीएसएल की बात हो और बड़ा गिव अवे आप लोग के लिए ना हो तो फिर दिक्कतें तो है ही। तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं गिव अवे जो आप लोग के लिए स्पोर्ट्स ऐप पे है चार हज़ार रुपीज़ का, वहाँ पे दोस्तों आप लोग जाइएगा। और पीएसएल में आप लोग को ग्रैंड लीग भी अभी डिस्काउंटेड वाला चल रहा होगा, अभी चल रहा है कि वो नहीं, वो मैं आप लोग को दिखा देता हूँ। जी हाँ दोस्तों, ये तो पहले आप लोग डिस्काउंटेड वाला ग्रैंड लीग ज्वाइन कर लेना। और यहाँ पे मुझे PR फैमिली चाहिए, मल्टीपल टीम से इंटर ले सकते हो, टॉप पे मुझे PR मेंबर्स दिखने चाहिए। छब्बीस रुपीज़ दोस्तों यहाँ पे पहले वाले को पचासी सौ रुपीज़ मिल रहा है। फिर हम दोस्तों यहाँ पे बात करें वो भी स्पोर्ट्स, देखो भाई पच्चीस सौ ही मेंबर्स में आते हैं। तो अगर आप चार पाँच टीम से खेलते खेलते हो या फिर दोस्तों दस ग्यारह टीम से खेलते हो तो मुझे लगता है कि PR फैमिली यहाँ पे एक पे आ सकता है। और साथ में दोस्तों यहाँ पे एक चीज़ ध्यान देना, छब्बीस रुपीज़ में भी दोस्तों यहाँ पे पंद्रह परसेंट बोनस आपके यूज हो रहे हैं। साथ में दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं कि ये फ्री रोल वाला भी आप लोगों को गिव अवे दिख जाएगा, जो कि आप लोगों को यहाँ पे चार हज़ार रुपीज़ गिव अवे है। कहाँ पर दोस्तों स्पोर्ट्स ऐप पे। और साथ में यहाँ पे आप लोग को आज के मैच में मिनी ग्रैंड स्लैम भी दिख जाएंगे। यहाँ पे भी सभी जगह मुझे दोस्तों यहाँ पे PR मेंबर्स चाहिए एट एनी कॉस्ट। एक तो सबसे लो कमीशन और लो कंपटीशन यहाँ पे है ही। साथ में आप लोगों को मैंने इसका फीचर्स पहले ही बोल रखा है, एप्लीकेशन बेहतरीन है, आप लोग जाकर दोस्तों यहाँ पे कंटेस्ट ज्वाइन करके रख सकते हो।
बाकी बैटिंग सेक्शन में बात कर लेंगे तो यहाँ से इस्लामाबाद की तरफ से खेलते हुए नजर आ जाएंगे Usman Khawaja, Colin Munro most probably open भी कर सकते हैं या फिर Colin Munro one down shift हो सकते हैं अगर यहाँ से रोहेल नाजिर वन डाउन नहीं किए तो। मैंने फिलहाल पहला जो पिक किया हुआ है वो फ़खर जमान को पिक किया। उसके बाद दोस्तों मैंने यहाँ से पिक किया हुआ है अपनी टीम में, मेरे मेरे को पूरा मन है कि यहाँ से ब्रेंडन किंग के साथ जाना। ब्रेंडन किंग दोस्तों अगर इस्लामाबाद इसको मौका देता है तो शायद मैं अपनी टीम में ब्रेंडन किंग के साथ चला जाऊँ। अगर दोस्तों ये नहीं खेलते तो तब तो कोई बात ही नहीं। मेरे जो दूसरे पिक बन रहे हैं वो दोस्तों बन रहे हैं सोहेल अख्तर। अब पहले आते हैं ऑलराउंडर सेक्शन में, मैंने लिया मोहम्मद हफीज़ को, फ़हीम अशरफ को। उसके बाद दोस्तों मैं यहाँ से शायद सदाब खान को लेकर जा सकता हूँ क्योंकि मुझे गेंदबाजी में कोई सेक्रीफाइस नहीं करना है। राशिद खान, शाहीन आफरीदी, हसन अली, उसके बाद दोस्तों मैंने हरीश रऊफ को ट्राई किया और दिलावर हुसैन, जिसके ऊपर किसी का ध्यान नहीं है, बिल्कुल सिलेक्शन है दोस्तों इसका कुछ भी नहीं है, फिर भी मैंने इसको अपनी टीम में लिया हुआ है। क्यों लिया हुआ है? क्योंकि मुझे पता है अगर ये बंदा खेलता है तो आपको दो से तीन विकेट निकाल के दे सकता है। बाकी दोस्तों आप लोग दनियाल को भी ट्राई कर सकते हो मिनी जीएल और जीएल में। अब दोस्तों आपके पास दस क्रेडिट बचेंगे, फिर क्रेडिट का कोई इशू नहीं आएगा, आप जिसके साथ भी जाना चाहते हो चले जाना, कोई दिक्कत ही नहीं होगी। अगर आपको यहाँ से दोस्तों सदाब खान चाहिए तो आपको यहाँ पे गेंदबाजी में किसी ना किसी के साथ सेक्रीफाइस करना पड़ेगा। दोस्तों अगर आप लोग आप लोगों को सदाब खान चाहिए तो यहाँ से आप लोग दिलवर हुसैन की जगह पे सदाब खान को ट्राई कर सकते हो। उसके बाद आपके पास साढ़े आठ क्रेडिट बचेंगे, आप यहाँ से या तो ब्रेंडन किंग के साथ जाओ या दोस्तों कलन फर्गूसन या फिर आप आसिफ अली के साथ भी जा सकते हो। मैंने फिलहाल क्या किया, सदाब खान को अपनी टीम से ड्रॉप करके मैं जा रहा हूँ दिलवर हुसैन के साथ, क्योंकि सदाब जब गेंदबाजी डालेंगे तो लाहौर की तरफ से खेलेंगे मोहम्मद हफीज, और जो स्पिन को बहुत ही अच्छा खेल लेते हैं। अब दोस्तों मैंने यहाँ से ट्राई किया हुआ है कॉलिन मनरो को। अब देखिए मेरे पास कोई क्रेडिट की कोई इशू नहीं है, यहाँ पे मैं डायरेक्ट ले लूँगा साढ़े आठ की जगह पे, अगर मुझे एक चेंजेस करना पड़ेगा अपनी टीम में तो। तो दोस्तों मैं यहाँ से जाऊँगा ब्रेंडन किंग के साथ सोहेल अख्तर की जगह पे, और मैं रोहेल नाजिर की जगह पे बेन डंक के साथ जा सकता हूँ अगर मुझे लगेगा कि रोहेल नाजिर वन डाउन नहीं खेलेगा तो। फिलहाल मैंने बेन डंक की जगह पे नाजिर और यहाँ से दोस्तों ब्रेंडन किंग की जगह पे सोहेल अख्तर को अपनी टीम में जगह दिया हुआ है। मेरे पास पॉइंट पाँच क्रेडिट बच भी गया है, कोई दिक्कत ही नहीं आ रही क्रेडिट का। आप लोग जहाँ पे जो चाहिएगा वो क्रेडिट को मेंटेन कर सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पे आप लोग चाहो तो दिलवर हुसैन की जगह पे आप लोग ट्राई कर सकते हो मोहम्मद वसीम को भी, जो कि पिछले टूर्नामेंट में इसी टूर्नामेंट के स्टार्टिंग ऑफ the match में बहुत ही तगड़े प्रदर्शन कर रहे थे। अभी चलो दोस्तों मैं थोड़ा सा चेंजेस कर ही लेता हूँ, सोहेल अख्तर की जगह पे ब्रेंडन किंग को और यहाँ पे रोहिल नाजिर की जगह पे बेन डंक को ले लेता हूँ। टीम प्रीव्यू की बात कर ले तो मैंने विकेट कीपर में Ben Dunk, Colin Munro batting में ब्रेंडन किंग, फिर यहाँ से फखर जमन, मोहम्मद हफीज, फ़हीम अशरफ, राशिद खान, हसन अली, सद्दाब खान, शाहीन आफरीदी, हरीश रऊफ, दिलवर हुसैन को मैंने अपनी टीम में जगह दिया हुआ है। आप कैप्टन वीसी की बात कर लें तो आपके पास दोस्तों दिख जाएंगे यहाँ से फखर जमन, सबसे बेहतरीन में से एक, मोहम्मद हफीज, कॉलिन मनरो, ये तीन आपको दिख जाएंगे कैप्टन वीसी के प्रबल दावेदार। मैं कुछ अलग करने जा रहा हूँ दोस्तों और मैं अपनी टीम का कैप्टनसी दे रहा हूँ फिलहाल। यहाँ से कैप्टन मैं दूंगा राशिद खान को, और बीसी में दोस्तों देके जाऊंगा शाहीन शाह अफरीदी को। फिलहाल मेरे ये टीम बन रहे हैं। इसके अलावा दोस्तों आप लोगों को कोई भी चेंजेस दिख जाएगा मेरी टीम में तो उसका अपडेट सिर्फ और सिर्फ मैं दूंगा टेलीग्राम पे, जिसका लिंक आप लोग को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।
और कमेंट बॉक्स के सबसे पहले कमेंट में मैं पिन करके दे दूंगा, जो कि ब्लू कलर में दिख जाएगा। उसमें क्लिक करके आप लोग टेलीग्राम चैनल पर आ जाना, जहां पे तकरीबन 40 के सब्सक्राइबर प्लस में दिख जाएगा, चालीस हज़ार से ऊपर सब्सक्राइबर दिख जाएगा, वहीं पर आप लोगों को जुड़ना है। अब जीएल मिनी जीएल में दोस्तों आप लोगों को मैं समीकरण बता दूं कि ये पेयर एक बार जरूर यूज़ करना, जहां पे आपको कैप्टन देने हैं हरीश राव, बीसी देने हैं हसन अली। एक में दोस्तों आप लोगों को ये पेयर ट्राई करने हैं और एक में दोस्तों आप लोगों को ये पेयर ट्राई करने हैं। कम से कम ये चार टीम के साथ आप लोगों को जीएल मिनी जीएल जरूर खेलना चाहिए, जिस भी एप्लीकेशन पे खेलते हो। बाकी दोस्तों मैं जो तीन चार ऐप पे खेलता हूँ उसका लिंक मैं आप लोग को दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप लोग चाहो तो वो तीन चार एप्लीकेशन पे जाके खेल सकते हो। अब चलते हैं दोस्तों, देख लेते हैं थोड़ा सा EXCHANGE22 की दुनिया। आते हैं दोस्तों यहाँ पे जैसे क्लिक करोगे तो मैंने इसके लेकर तो जिक्र कर दिया है कि आप लोग no loss league in PSL में कैसे आप लोग हारने के बाद भी अपना पैसा रिटर्न ले सकते हो, आपको कैसे मिल जाएंगे, वो तो मैंने आप लोग को वीडियो पहले ही दे दी है, उसको जाकर एक बार आप लोग जरूर देख लीजिएगा। मैं आज भी आप लोगों को टेलीग्राम पे पोस्ट कर दूंगा फिर से उसको। जाओगे दोस्तों लाहौर कैलेंडर इस्लामाबाद यूनाइटेड पे क्लिक करोगे, बाई सेल वाले सेक्शन पे, यहाँ पे कॉलिन मुनरो 36 में है, रोहिल नाजी 28 में। आपको अपने अकॉर्डिंग प्लेयर सबको बाय करने हैं। सदाब खान 39 में है, फहीम अशरफ 37 में है, फिर हुसैन तलत 36 में बाय में है। आपको जिसको बाय करने का मन हो बाय कीजिए, जिसको सेल करने का मन हो दोस्तों बेहिचक सेल कीजिए। और यहाँ पे आप पर्सनल कॉल लीजिएगा तो ज़्यादा प्रॉफिट में जाइएगा, क्योंकि मैं नहीं कभी, कभी नहीं बोलूँगा कि आप लोग हमेशा मेरे ही पिक के साथ बाय सेल कीजिए, क्योंकि बाय सेल मल्टीबैगर आपको खुद से करना चाहिए। अगर आपके पास 40% भी क्रिकेट का नॉलेज है तो समझो कि EXCHANGE22 आपके लिए ही बना है। और दोस्तों मैंने इससे रिलेटेड आप लोग को वीडियो भी दे रखा है कि यहाँ पे प्ले कैसे करते हैं। मल्टीबैगर पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आप लोगों के सामने कुछ ऐसा सेक्शन आएगा, जहाँ पे मैंने आप लोग को बोल ही रखे हैं कि कम से कम पाँच प्लेयर को मल्टीबैगर पिक करो और जिसका कम से कम पाँच या दस बार शेयर को होल्ड करो, आपको यहाँ पे तगड़े प्रॉफिट मिल देखने को मिल सकते हैं। साथ में दोस्तों यहाँ पे स्विच टू प्रीमियम वाले जो सेक्शन है इस पर क्लिक करने के बाद आप लोग राइट की तरफ जाओगे, यहाँ पे आपको बताने कि इन पांच में से सबसे ज़्यादा फैंटेसी पॉइंट्स कौन देगा। सभी क्या दोस्तों रेट नीचे में दिया हुआ है, जिसके ऊपर आपको लगता है कि हाँ ये मैच में सबसे ज़्यादा फैंटेसी पॉइंट्स ये दे सकता है, उसको आप लोग होल्ड कर लीजिए कम से कम पाँच से छः बार। अगर यहाँ पे दोस्तों आप लोग प्रॉफिट में जाते हो तो बड़े प्रॉफिट में जाओगे। बाकी दोस्तों उम्मीद करते हैं आप लोग को वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना। जो अभी तक यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो, किस बात की देरी है भाई, जाके सब्सक्राइब कर दो और टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाओ, जिसका लिंक आप लोग को दिख जाएंगे कमेंट बॉक्स के सबसे टॉप कमेंट में पिन किया हुआ ब्लू कलर का, उस पर क्लिक करके आप लोग को टेलीग्राम चैनल पे जुड़ जाने हैं। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, एंजॉय कीजिए, अच्छा खासा विन कीजिए और दोस्तों टी ट्वेंटी ब्लास्ट पे ज़्यादा से ज़्यादा फोकस कीजिए।